तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे एंड स्वागत है आप सभी का फिर से एक बहुत ही यूजफुल वीडियोस में। दोस्तों अगर आप अपने ek mobile फ़ोन में 2 facebook एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहते हो, 2 facebook एप्लीकेशन चलाना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को पूरा डिटेल तरीका बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने ek mobile फ़ोन के अंदर एक डिवाइस में किस तरीके से आप 2 facebook एप्लीकेशन का यूज़ कर पाओगे। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को पूरा प्रॉपर तरीका बताते हैं। बट इससे पहले गाइस अगर आप इस चैनल पर हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना, साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन पर ज़रूर से ही सेट कर लेना, ताकि हर एक आने वाली यूज़फुल वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए और आप इस तरह के आने वाले यूज़फुल वीडियोस का सबसे पहले फ़ायदा भी उठा पाए। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ से करते स्टार्ट। तो देखो, अगर आपके पास कोई एक डिवाइस है, ek mobile फ़ोन है और उसमें दोस्तों आप 2 facebook एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहते हो, तो इसके लिए यहाँ पर आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे ऐसे लोग होंगे जो बहुत सारे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं एंड वहाँ पर आप अपने एक डिवाइस में 2 facebook एप्लीकेशन का यूज़ कर पाते हो। बट यहाँ पर आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल करना है, कोई भी आप यहाँ पर दूसरा एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना है। ठीक है, अब यहाँ से दोस्तों आपको सबसे पहले आपको अपने mobile फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं सबसे पहले अपने mobile फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने पर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स का, इसे आपको सिलेक्ट करना है। ऐप्स वाले ऑप्शन को जैसे सिलेक्ट करोगे यहाँ पर दोस्तों आपके सामने ऐप्स का एक पेज आ जाएगा। अब ऊपर के यहाँ पर ऑप्शन में दोस्तों देख सकते हो, सबसे पहले आपको ऑप्शन मिल जाए app management, app cloner, default apps, disable apps, कुछ इस तरीके से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। सेकेंड नंबर आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन दिख रहा है, इसे आपको सिलेक्ट करना है और जैसे आप इसे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो अब दोस्तों यहाँ से आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके facebook एप्लीकेशन को ढूंढ लेना। यहाँ पर मेरा facebook एप्लीकेशन आ चुका है। सिंपली आपको अपना facebook एप्लीकेशन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट ऐप क्लोन। ठीक है, आपको क्या करना है, इस बटन को यहाँ से इनेबल करना है। ठीक है, इनेबल करने के बाद आपका पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से हम बैक कर लेते हैं और यहाँ पर मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि मेरे फ़ोन में 2 facebook एप्लीकेशन आया है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों हम देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो पूरी तरीके से मेरे फ़ोन के अंदर 2 facebook एप्लीकेशन आ चुका है। अब यहाँ पर मैं दोनों एप्लीकेशन को ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि ये एप्लीकेशन यहाँ पर कैसे काम करता है। तो यहाँ पर मैंने एक एप्लीकेशन में पहले से अपना अकाउंट बना रखा है। तो यहाँ पर जैसे हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो जैसे यहाँ पर मैंने पहले वाले facebook एप्लीकेशन को ओपन किया है, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो मैंने इस एप्लीकेशन में पहले से अपना अकाउंट बना रखा है। तो यहाँ पर मेरा पूरी तरीके से facebook एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ से मेरा प्रोफाइल आप सभी को देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने पहले से इस एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बना रखा था। ठीक है, अब यहाँ से हम सेकेंड वाले एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने ओपन किया, अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर नया अकाउंट बनाने के लिए बोलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो मेरा एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो चुका है और नीचे में यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो क्रिएट न्यू अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि इस एप्लीकेशन में आप नया अकाउंट बना सकते हो। या फिर दोस्तों अगर आपके पास कोई दूसरा अकाउंट है तो ईजिली दोस्तों आप यहाँ से उस अकाउंट को यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर आपको अपना mobile नंबर या फिर ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद आपको पासवर्ड डालना है। लॉगिन पर क्लिक करके ईजिली दोस्तों आप अपना दूसरा जो facebook अकाउंट है आप उसे यहाँ पर लॉगिन करके आप अपने facebook अकाउंट का यहाँ पर यूज़ कर पाओगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप अपने एक डिवाइस में ek mobile फ़ोन के अंदर 2 facebook एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हो और आप चाहो तो दोनों में अलग-अलग अकाउंट लॉगिन करके आप facebook एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये सारी बात समझ में आ गई होगी एंड उम्मीद करते हैं कि आप सीख चुके होंगे कि किस तरीके से अपने एक डिवाइस में एक फ़ोन के अंदर 2 facebook एप्लीकेशन का यूज़ किया जाता है। मिलते हैं कुछ ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।